કેન્દ્ર સરકારના રાષ્ટ્રીય બાળ સંરક્ષણ અધિકાર આયોગના સભ્ય કુમારી પ્રીતિ ભારદ્વાજ દલાલ ગુજરાતની મુલાકાતે. આ મુલાકાત દરમિયાન તેમણે અમદાવાદ અને વડોદરાના બાળ સુધાર કેન્દ્રોની મુલાકાત લીધી હતી અને બાળ સુધાર કેન્દ્રના બાળકો સાથે ચર્ચા કરી હતી તેમજ તેમના પ્રશ્નોની જાણકારી લીધી હતી. રાષ્ટ્રીય બાળ સંરક્ષણ અધિકાર આયોગના સભ્ય કુમારી પ્રીતિ ભારદ્વાજ દલાલ દેશભરના બાળ સુધાર કેન્દ્રોની મુલાકાત લઈને વાસ્તવિક પરિસ્થિતિનો તાગ મેળવી રહ્યા છે. તેઓ દક્ષિણ ભારતના પ્રવાસ બાદ હરિયાણા, હિમાચલ પ્રદેશ, પંજાબ, ચંદીગઢ અને રાજસ્થાનના બાલ સુધાર કેન્દ્રોની મુલાકાત લીધા બાદ ગુજરાત બાળ સંરક્ષણ ગૃહોની મુલાકાતે આવ્યા છે. અમદાવાદ બાદ તેમણે વડોદરા સ્થિત બે બાળ સુધારણા કેન્દ્રોની મુલાકાત લીધી હતી. વડોદરા સર્કિટ હાઉસ ખાતે બાળ સુધારણા માટે કાર્યરત એજન્સીના પ્રતિનિધિઓ સાથે વર્તમાન પરિસ્થિતિ વિશે ચર્ચા વિચારણા કરી હતી. ત્યારબાદ પત્રકારો સાથે વાતચીત કરી વર્તમાન પરિસ્થિતિ વિશે જાણકારી આપી હતી. તેમણે મીડિયા સામેની વાતચીતમાં જણાવ્યું હતું કે બાળ સુધારણા ગૃહના બાળકોને બાળ કલ્યાણ સમિતિ, વિવિધ એનજીઓ અને મનોચિકિત્સકોની મદદથી કાઉન્સેલિંગ કરી મુખ્ય ધારામાં લાવવાના પ્રયાસો કરવામાં આવી રહ્યા છે, જે સરાહનીય છે. બાળ સુધાર કેન્દ્રોની સુરક્ષા અને સ્વચ્છતા જળવાઈ રહે તે માટે સરકારની સાથે પીપીપી મોડેલથી સારસંભાળ માટે સહાયતા માટે આગળ આવવું જોઈએ તેમ જણાવ્યું હતું. વડોદરાના બંને બાળ સુધારણા કેન્દ્રોની કામગીરીને બિરદાવી હતી. ગુજરાત બાળ સુધાર કેન્દ્રોની મુલાકાત દરમિયાન જણાવેલ ખામીઓ અંગે આયોગ દ્વારા કેન્દ્ર સરકારને ભલામણ કરશે, જેથી તેને દૂર કરી શકાય.
नमस्कार, मेरा नाम प्रीति भारद्वाज दलाल है। मैं मेंबर हूँ, सदस्य बच्चों के अधिकार से संबंधित लॉ रिलेटिंग टू चिल्ड्रन, राष्ट्रीय बाल संरक्षण अधिकार आयोग से। और अभी पिछले डेढ़ महीने से आयोग पूरे भारतवर्ष में जितने भी जो बाल गृह हैं, ऑब्जर्वेशन होम्स हैं, जहाँ पर कि अपराधी बच्चों को रखा जाता है और चाहे वो लड़के हों चाहे लड़कियाँ हों, सो ऐसे कुल मिलाकर अराउंड 297, अराउंड 300 ऐसे ऑब्जर्वेशन होम्स हैं। ऑब्जर्वेशन होम्स के साथ साथ वहाँ पे प्लेस ऑफ सेफ्टी होते हैं, जहाँ पे कि 18 से 21 साल के बच्चे, 16 से 21 साल तक के बच्चों को भी रखा जाता है। और जब सज़ा उनको अगर मिलती है तो उनको स्पेशल होम्स में रखा जाता है। तो इन तीनों ही जगह ये आसपास ही हर जगह हर परिसर में होती हैं। अभी मैंने जो जो मेरी दक्ष, दक्षिण भारत में पूरा इसका हो चुका है दौरा, उत्तर दक्षिण भारत में हो रहा है और मैं यहाँ पर उत्तर भारत में मुझे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है मैं वो अभी दौरा कर रही हूँ। राजस्थान का पिछले हफ्ते किया था, पंजाब, हिमाचल, हरियाणा और यूनियन टेरिटरी ऑफ चंडीगढ़ और अभी गुजरात में अभी हो रहा है। तो अभी अहमदाबाद में कल हमने परसों हमने किया था और वडोदरा में दो। वडोदरा में इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर ऑब्जर्वेशन होम फॉर गर्ल्स है जो कि पूरे गुजरात में एक ही है, तो एक यहाँ पर आना इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट आपकी ये जो डिस्ट्रिक्ट है। तो वो अहमदाबाद के बारे में यदि आपको थोड़ा सा ब्रीफ करना चाह रही थी कि वहाँ पर अभी पिछले ही हफ्ते की बात है कि वहाँ पे पांच जो लड़के हैं तो उन्होंने ऑब्जर्वेशन होम को से भागे हैं। तो उस चीज़ को भी देखना और इंस्पेक्ट करना हमारे लिए इम्पोर्टेंट था। बहुत पुरानी परिसर में बना हुआ है, सेफ्टी बिल्कुल नहीं है, क्लीनलीनेस भी वहाँ पर थोड़ा सा इशू था। और जो जेल जो उनकी ऑब्जर्वेशन होम की सुपरिंटेंडेंट पिछले चार वर्ष से हैं, उनके दो बच्चे वो उसी परिसर में उन्हीं बच्चों के साथ रह रहे थे, तो जो कि काफ़ी चिंता का विषय है। I really do not know ये चीज़, सारी चीज़ें क्यों अभी तक संज्ञान में नहीं आई, या तो वहाँ पर कोई जाता ही नहीं है अधिकारी। यदि हम गए वहाँ पर बताकर भी गए, फिर भी वहाँ पर अरेंजमेंट्स को दुरुस्त नहीं पाया गया। बच्चे वहाँ पर ज़्यादातर जो बच्चे थे, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो वहाँ पर देखने में ये मिली कि पॉक्सो के पॉक्सो के केसेस में और मर्डर के केसेस में एक एक बच्चे ही थे, जो कि बाकी सारे जितने भी यदि हम राजस्थान में जाएं तो इन दो हीनियस क्राइम्स के बच्चे सबसे ज़्यादा हैं। और यहाँ पर ज़्यादातर बच्चे जो थे आपके अहमदाबाद में, वो आप लगाएंगे तो चोरी में या फिर फ्रॉड में या फिर एक्टिवा या फिर बाइक चुराने में, इस चीज़ में ज़्यादा हैं वो बच्चे। तो I think अगर वो यहाँ पर हैं, कुछ टाइम के बाद उनको बेल हो जाएगी, तो उनकी प्रॉपर सेंसिटाइजेशन काउंसलिंग की बहुत रिगरस ज़रूरत है, स्पेशली अहमदाबाद में। तो वो सिस्टम इन प्लेस होना चाहिए। तो परवीना जी जो वहाँ की कलेक्टर हैं, उनसे भी मुलाकात हुई, उनको भी इस बात से रूबरू जो भी हमारे को प्रॉब्लम्स आई जो हमने देखी, या फिर जेजीबी बोर्ड के अध्यक्ष उनसे भी लाइव उनका कोर्ट चल रहा था, उनसे भी हम मिले। खैर जो भी कमियां थी हमने वहाँ पे बता दी, because ऐसा कोई भी इंस्टीट्यूट नहीं होता जहाँ पर कमियां ना हो। तो अगर 60 से 70 प्रतिशत भी अगर 10 के आंकड़े पे हम पहुँचते हैं तो इसका मतलब कि सेटिस्फैक्ट्री है और इंस्टीट्यूट ठीक काम कर रहा है। लेकिन जब उससे कम होता है तो मन में दुख आता है कि इतने अच्छे इंस्टीट्यूशंस बने हुए हैं, जेजेबी एक्ट के अंदर गवर्नमेंट सारी सुविधाएं दे रही हैं, इतने सारे लोगों की एम्प्लॉयमेंट भी चल रही है, तो उस हिसाब से वो काम करें, ये ऐसी आशा हम रखते हैं। वडोदरा में हम लोगों ने observation home for boys visit किया और जहाँ पर कि नौ लड़के थे, आज हमने विज़िट किया था। और कल हमने ऑब्जर्वेशन होम्स लड़कियों के लिए विज़िट किया था, जो जिसमें लड़कियों को रखा जाता है, वहाँ पे भी सात आठ लड़कियाँ थीं। उसमें से दो इंटरस्टेट थी, that is वो अमृतसर से थी, पंजाब से। आ, कुछ ने काफ़ी संगीन जुर्म में थी और उनकी भी हम लोगों ने वन टू वन काउंसलिंग करने की कोशिश करी, उनके भाव जानने की कोशिश करी, पता करने की कोशिश करी यदि उनको वहाँ पे कुछ कमियाँ उनको लगती हैं या क्या वो बेहतर तरीके से यहाँ पर अपना जीवन यापन कर सकती हैं। बिकॉज़ चौदह साल की, पंद्रह साल की लड़कियाँ हैं, अगर उनको अगले तीन साल भी अगर यहाँ पे रहना है या फिर किसी भी सी एन सी पी में रहना है जहाँ पर कि आश्रित लड़कियों को रखा जाता है, तो अपना जीवन आगे कैसे चलाना है। तो एक जब आप अपराध अपराधी प्रवृत्ति वो हो जाती है तो एक ठीड़पन आ जाता है, तो उसको काउंसलिंग के द्वारा ही रिग्रेस से बातचीत करके ही उस चीज़ को नो रेगुलरली जिसको कहते हैं, तभी उसको हमें लगता है कि बच्चों को वो सी डब्ल्यू सी का या फिर वहाँ के काउंसलर्स का या फिर बाकी जो प्राइवेट एन जी ओज़ काम कर रही हैं, यदि वो उनके बेटर काउंसलर्स हैं या साइकोलॉजिस्ट हैं, वो समझा पाएँ, तो आई थिंक वो एक रेगुलरली स्टार्ट होना बहुत ज़रूरी है इन दोनों डिस्ट्रिक्ट्स में। थर्ड, हमने वहाँ पे प्लेस ऑफ सेफ्टी और स्पेशल होम यहाँ पर I think it was not there, इधर वडोदरा में नहीं था। तो यहाँ पर स्पेशली चैलेंज यहाँ पर बच्चे एक C N C P home की दीपक फाउंडेशन द्वारा चलाया जा रहा है, तो वो यहाँ पर एक वो चीज़ देखने को मिली कि जो गवर्नमेंट ऑब्जर्वेशन होम्स हैं तो उनको भी आई थिंक पीपीपी मोड में थोड़ा आकर जो ज़रूरत है, रख रखाव की ज़रूरत है या फिर अच्छे ऑफिशियल्स की ज़रूरत है जो कि स्पेशलाइज्ड फील्ड में काम कर पाए या फिर अच्छी तरीके से बेहतर तरीके से ज़रूरतें मुहैया करा पाए, तो उसके लिए भी आई थिंक सहायता ली जानी चाहिए। ऐसा proposal I think social defence को देना चाहिए गवर्नमेंट को, और जो हमें देना होगा वो तो खैर हम अपनी रिपोर्ट में लिखने की हम अपनी कोशिश करेंगे ही। तीसरा, यहाँ पर आज हमने विज़िट जब अपना ख़त्म किया है तो मैं हृदय से धन्यवाद करना चाहती हूँ सोशल डिफेंस टीम को। मयंक जी हैं, बाकी यहाँ पर पारुल जी हैं, सब लोगों ने हमारी पूरी इस विज़िट को बहुत सक्सेसफुल बनाने की कोशिश करी और आई थिंक हमारा जो रिकमेंडेशन जो जाएंगी वो हमें काफ़ी मदद करेंगी। साथ में हमारे यहाँ पर सी डब्ल्यू सी के चेयरपर्सन हैं, इनसे भी बहुत कुछ जानने समझने को मिला। जे जे बी बोर्ड्स के मेंबर हैं, हर महकमे के लोग हैं। आप लोगों का सभी का बहुत धन्यवाद। और आई थिंक अगले दौरे पे जब हम आएंगे तो जो जो हमें कमियां दिख रही हैं वो अगर ठीक होंगी तो हमें बहुत अच्छा लगेगा।